हेलो स्टुडेंट टुडेंट टुडेंट वी विल रेट ग्रामार चप्टर थार्टीन टैन्स ओकें उसमें जाए वी हेव अल्रेडे लॉट दाट वर्बर एक्शन वाट दे टेल असे बाउट एक्शन एक्जम्पल रीड राइट शेंग कोटीट शीट प्ले और लेडिया में वर्ब उसे पहले पढ़ चुके हैं और अध्य वर्ब का मेंस वह एक्शन बताता है जो क्या कर रहे हम जैसे रीट पढ़ते राइट लिखते सिंग गाते कुक खाते इट कुक बनाते पीट खाते सिट बेड़ते प्ले खेलते इसम एक्शन वार उसको बोलते हैं डूइंग वार रीड दा फॉलंग सेंटेस दा डॉग इज बार्किंग लाउडली दग कुता भूक रहा है मतलब अभी हो रहा है जो कम कभी ता सेंग ब्यूटिफुल कभी ता सुंदर गाया गाया मतलब अलेटी हैपनेड मतलब हो चुका है ही वील कुक दा फूट वो खाना बनाएगा गोइंग है पन मतलब होने वाला है होने जा रहा है वानेग दा टैंस अफे वर्ब तेल्स अस वेदर सम्थिंग इज हैपनिंग ना है है जैलरी अल्रेडी है पने और इस गॉइंग टॉइपन यह जैन से बोला जाते हैं एक अना प्रेजेंट टैंस रीड दा फॉलविए प्रेजेंट के जो अंकीता रीड शी निउस्पेपर बेबी प्लेश विथ डॉइच मैड क्लेंडा रूम इसमें रीड पढ़ते हैं प्लेग खेलते हैं एंडे क्लीन साफ करते हैं देयार नो से प्रेजेंट टैंस उसको प्रेजेंट टैंस बोला जाता हैं ओके नेस्ट पास्टेंस रीड फॉलविए प्रिती ड्रंक एक ग्लास मिल्क आरप गेब दा कार की तो दा ड्राइवर ग्रेंट फादर स्लेप्ट फर दा आवार शी तेंट जाए उसमें वर्ब और दा ए विए द्लेप्ट सोया देशो दा पास्ट टाइम देए नोवन जपस्ट टैंस यह पास्ट टाइम जो हो चुका है उसका बारे में बताया इसलिए उसको पास्ट बोलते है भूत काल बला जाता है उसको हिंदी में वही फूटर टैंस रेड़ दा फॉल्लिविग सेंटेंस crops family will celebrate after the harvest harvest का बाद family service करेंगे farmer crops काटेंगे ये जो sentence में वर्वर दा action word here will grow ये वर्वे will cut वर्वे काटेंगे will celebrate celebrate करेंगे देशो और future time भविष्यत में होने वाला है वो बता रहा है इसलिए उसको future tense बुला जाता है इस sentence which has is so the present tense since tells us what is happening in the present time present time में present में क्या होता है वो बता रहा है इसका past tense watch होता है watch बता रहा है क्या हो चुका है past tense science since the tells what has happened in the past time past time में क्या हो चुका है वो बताता है past tense में और the sentence which will or will be so the future tense since tell us which will happen in the future time future time में क्या होगा वो बताता है will or will be different form of the verb be are given below simple present में is aim are used होता है helping verb में और इस एम आर अगर जो पास्टेंस हो जाता है तो watch where is aim का watch आर का past tense आर का past tense वेर होता है ठीक है जब future tense में एक कि इसमण अगर प्रेज horrific का उसको फ्यूचर टेंस करेंगे तो Bond को फ्यूचर टेंश में जी उसकषा हटा विसेंश में सबना भुटर खांबर और यह करना हैं व्यूचर थैकर यह लैptर प्रेप में विल बuição पण सब्सक्राइब और से तो ऐने बिदा श्ख्राव U7 इंधा री श्रस इट रेजन्ट में चुलिए एटीन रिश्र हो जाता है जी इंधा रीशस विल मतलब चुलन विल इट ृश समय खाएंगे से शी में घुब ये बाविश्ठ रोत हो जते हैं यह प्रेजантиousse प्रेजण्ट का अगर पास्टेंस बनाएंगे एट होगा एट अगर उसका फ्यूचर में लेखेंगे इट का तो विल इट लिखा जाएगा कि रीं सिंपल प्रेजंट सिंपल पाष्ट एंद सिंपल फ्यूच्टर टेंज फ्रम एफ दा वर्ब कुछ यहां पर वर्ब दिया है वर्ब का यह प्रेजन्ट है उसका पास्ट और फ्यूचर आप उसको देखा और लण भी करकी रखना है boy, bought, will boy catch, caught, will catch blow present में तो उसको past tense में blue, उसका future tense will blue dance, danced, dance will dance, do, did will do, bring brought, will bring brick, broke, will break die, died, will die jump, jumped, will jump eat, ate, will ate यह से दिया है और आपको बूक में देखना है पेज नमबर 57 में और यह और लॉन प्रपर ली और रिमेंबर इट नेस्ट रीड दा गिवन संटेंस और इडेंटिफाइ दा वर्ब एंड देर पाटिकुलर टेंस फर्म राइड देम इन दा टेवल देखा जीत वाज हेल्दी उसमें से वर्ब को धुंड़ो और उसका पाटिकुल फर्म बताओ और इसमेला यह वर्ब है जीत वाज हेल्दी तो वाज होता है वर्ब और वह कौन सा टेंस में आपको यह नीचे टेवल भी दिया है यह टेवल में लिखना है प्रेजेंट टेंस पास्टेंस और फ्यूचर टेंस दिया है जो पास उसका नीचे लिखना है वर्ब को जैसे watch, watch होता है वर्व और वो past tense में आता है इसलिए past tense का निचे लिखने है watch ठीक है इसा है she needs your math book तो यहां पे needs होता है वर्व और वो होगा present tense में लिखना है ठीक है यह sentence में head past tense होता है head verb और past tense है और उसको past tense में निचे लिखना है ठीक है यह will open future tense में आता है इसलिए इधर will open लिखना है next यह आता है sleeps यह present tense में आता है present tense में लिखना है will bring यह future tense में लिखना है और यह भी will bring है यह भी future tense में आता है वह भी लिखना है है कि उकैं यह वील ओपने से उसको नेइस्ट पर वह लेड़ टिक राइड़ दा ori्टर तर गोश्च में लाइड़ करना जेश स्टांड पर차 तरय मुणहंद तर यह सेंटेंस में और Un when का past Chance 20 होता है पास्टेंस ही में राइट करना है यह will start को मिले मलागते मतलो फ्यों चेह होता है और इमाख new new मतलो past खर्था है उसमें राइट करना है और ostland मेंडेड भी पास्टेंस होता है उसमें अदरेस्टेंड लाइन करना है hanging हाईट हाईट वर उटा है और वह ग्र ważने होता है और men यहाँ परब उटा व्यरा पास्टेंस में आता हैर द August ृपल्ज रिवर्ज होता है और यह JOSH और यह भी olduğ मेसे चाहर को उसको कंप्रिट करना है